नमस्कार, जय आयुर्वेद। बहुत ही प्रसन्नता के साथ आज मैं ये चलचित्र आपके समक्ष प्रेषित कर रहा हूँ और देख सकते हैं मेरे साथ सहयोगी हैं अश्विन जी और हम आज जो है वो आपको जो ये पौधा दिखाने जा रहे हैं, ये देखिए हमारे पहाड़ी भाषा में इसको लोग शायद बोलते होंगे कि चतरावड़ा जैसा घास, लेकिन ये आप देख सकते हैं अतीव हर्ष हुआ कि जो मुझे दशमूल का एक अंतिम द्रव्य रहा हुआ था आइडेंटिफाई करने के लिए, वो आज मुझे इस पृश्निपर्णी के रूप में जो है वो दिख गया है। ये एक श्रब है, क्षुप है और ये देख सकते हैं आप इसके, ये जो है वो यहाँ पे ये जैसे जो है वो इसका तना है ये, तो इसका जो है वो पंचांग इसमें हम प्रयोग में करते हैं। ये इसमें जो है वो फ्लावर है, इसका फ्लावर जो है ये देखिए है गीदड़ की पूंछ जैसा जो है वो दिखने वाला, वैसा ही है ना सेम।
हम्म आएगा जी आएगा। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसमें जो ये फ्लावर है ये जो है वो कहते हैं कि सियार की जो पूंछ है उस जैसा इसमें पुष्प मंजरी आती है और ये चतरावड़ा जैसा जो है वो ये घास रहता है, यानी कि इसमें बीच में जो है ये एक वाइट सा धब्बा रहता है। तो ये है पृश्निपर्णी uraria picta, इसका बॉटनिकल जो है वो नाम है। और दशमूल के अंतर्गत जो लघु जो पंचमूल हैं उनमें से ये एक द्रव्य है। उसमें आपका जो है वो शालपर्णी है, पृश्निपर्णी है, गोखरू है, ठीक है, उनमें से जो है वो एक द्रव्य है ये पृश्निपर्णी। तो ये भी हमने जो है वो इसको आइडेंटिफाई कर लिया है। मेरा निवेदन ये रहेगा सभी देखने वालों जनों से कि ये जो औषधीय पौधा है ये लघु पंचमूल में से अति दुर्लभ जड़ी बूटियों में से एक है, बहुत रेयर ऑफ रेयरेस्ट आपको ये मिलेगा। और अगर आपको इस प्रकार का ये घास जो है वो दिखाई देता है तो इसका आप संरक्षण करें। और दोनों हाथ जोड़कर मैं निवेदन करता हूँ आम जनता से या जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं कि इसका लोकल नाम का जो है वो पता करें और इसका हमें बताने की कोशिश करें कि इसको बोलते क्या हैं पहाड़ी भाषा में, और अगर आपको ये पौधा दिखे तो इसका संरक्षण करें। तो इसको अभी हम जो है वो थोड़ा तरह से ढक देंगे, इसका संरक्षण करेंगे। और इसमें देखिए ये पुष्प अभी निकल रहा है, कुछ समय के बाद इसमें जो है ये पुष्प निकलेगा। ये बहुत ही प्यारा है, इसमें देखिए सियार पूंछ जैसा जो है वो ये दिखने वाला है इस तरह से। तो ये पृश्निपर्णी है और सच में ही कहते हैं कि ढूंढने से जो है वो भगवान भी मिल जाते हैं, तो ये औषधि भी जो है वो एक दिव्य भगवान स्वरूप ही है। तो अश्विन को भी थैंक यू कहूँगा क्योंकि पहली नज़र इनकी पड़ी थी इस पे और इन्होंने ये देखा कि शायद ये पृश्निपर्णी है, और जैसे ही हमने देखा तो इसको आइडेंटिफाई किया कि ये पृश्निपर्णी है। और इसी तमाम निवेदन के साथ कि इसका संरक्षण करें और इसका जो है वो आप आने वाली पीढ़ियों के लिए, आयुर्वेद जगत के लिए जो है वो इसको अहमियत दे, संरक्षण करें, इसका स्थानीय नाम जो है वो ढूंढकर हमें बताएं। नमस्कार, जय भगवान धन्वंतरी, जय आयुर्वेद।